Hello, good evening friends, education power hub पर आप सभी का स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज हम यहाँ पर पॉलिटिक्स के top 25 questions, most important questions cover करने वाले हैं, जो कि सभी एग्जाम्स के लिए इम्पोर्टेंट है, चाहे आप किसी का भी एग्ज़ाम्स दो, स्टेट का, सेंटर का, कोई भी, राजस्थान POLICE, PATWARI, पीटीईटी, बीएसटीसी, सभी के लिए इम्पोर्टेंट क्वेश्चन जो है यहाँ पर कवर होने वाले हैं। तो सभी एक बार क्लास को शेयर कर दीजिए अपने और भी फ्रेंड्स के साथ में। क्लास को सभी एक बार शेयर कर दीजिए। बहुत ही शानदार वाली टेस्ट क्विज यहाँ पर होने वाली है। तो गाइस स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है हमारा, नीति निर्देशक तत्व किस देश के संविधान की देन है? तो हमारे संविधान में जो भी है वो किसी ना किसी देश से लिया गया है। तो यहाँ पर जो नीति निर्देशक तत्व है वो किस देश के संविधान से लिया गया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं, आपको आंसर बताना है इसका कौन सा करेक्ट हो जाएगा। नीति निर्देशक तत्व किस देश के संविधान की देन है? तो यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? आयरलैंड, अमेरिका, दक्षिण अफ्रीका या ब्रिटेन। नीति निर्देशक तत्व जो है वो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा, यानी कि नीति निर्देशक तत्व जो है वो आयरलैंड से लिए गए हैं। याद रख लेंगे आप सभी, नीति निर्देशक तत्व कहाँ से लिए गए हैं? आयरलैंड से। याद रख लेंगे आप सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, भारतीय संविधान की आत्मा है। तो भारतीय संविधान की आत्मा किसको कहा गया है? प्रस्तावना को या नीति निर्देशक तत्वों को या संघीय व्यवस्था को या मौलिक अधिकार को? भारतीय संविधान की आत्मा किसे कहा गया है? तो बिल्कुल ऑप्शन नंबर ए जो है हमारा यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा, यानी कि प्रस्तावना। प्रस्तावना को जो है भारतीय संविधान की आत्मा कहा गया है। Next question, question number next question हमारा, सर्वोच्च न्यायालय के ऐसे कौन से मुख्य न्यायाधीश थे जिन्होंने कार्यवाहक राष्ट्रपति के रूप में कार्य किया? ये क्वेश्चन जो है बार बार रिपीट हो रहा है, तो सभी को लर्न हो गया होगा अभी तक। तो सर्वोच्च न्यायालय के ऐसे कौन से मुख्य न्यायाधीश थे जो जिन्होंने कार्यवाहक राष्ट्रपति के रूप में कार्य किया था? मतलब वो मुख्य न्यायाधीश भी रहे सर्वोच्च न्यायालय के और उन्होंने जो है कार्यवाहक राष्ट्रपति के रूप में भी कार्य किया था, तो वो कौन थे? ऑप्शंस आपके सामने हैं।
बिल्कुल ऑप्शन नंबर बी जो है हमारे यहाँ पर करेक्ट आंसर, यानी कि मोहम्मद हिदायतुल्ला जो है वो सर्वोच्च न्यायालय के ऐसे मुख्य न्यायाधीश थे जिन्होंने कार्यवाहक राष्ट्रपति के रूप में भी कार्य किया। याद रख लेंगे आप सभी कौन थे? मोहम्मद हिदायतुल्ला। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, राज्य में सबसे कम विधानसभा सीटें किस जिले में हैं? तो बिल्कुल इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यहाँ पर पूछा गया है राज्य में सबसे कम विधानसभा सीटें जो है वो किस जिले में हैं? तो यहाँ पर करेक्ट आंसर हमारा क्या हो जाएगा? बिल्कुल ऑप्शन नंबर ए जो है करेक्ट आंसर है हमारा, यानी कि जैसलमेर। याद रखेंगे आप सभी, राज्य में सबसे कम विधानसभा सीटें जो है वो जैसलमेर में हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर, राजस्थान में राज्यपाल का पद किस सन में सर्वप्रथम गठित हुआ और राजस्थान के पहले राज्यपाल कौन थे, ये भी बताइए कमेंट करके। राजस्थान में राज्यपाल का पद किस सन में सर्वप्रथम गठित हुआ? बिल्कुल एकीकरण का लास्ट चरण। तो ऑप्शन नंबर हमारे यहाँ पर कौन सा करेक्ट हो जाएगा? बिल्कुल ऑप्शन नंबर बी जो है करेक्ट आंसर, यानी कि एक नवंबर 1956 को जो है राजस्थान में राज्यपाल का पद जो है गठित हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन संविधान सभा की पहली संविधान सभा की महिला सदस्य नहीं थी? क्वेश्चन है हमारा, इनमें से कौन है जो संविधान सभा की महिला सदस्य नहीं थी? तो सरोजनी नायडू थी, श्रीमती जी दुर्गाबाई देशमुख ये भी थी, विजयलक्ष्मी पंडित भी थी। यहाँ पे विधानसभा की सदस्य की बात हो रही है, तो इनमें से कौन नहीं थी महिला सदस्य संविधान सभा की? बिल्कुल ऑप्शन नंबर डी जो है हमारा यहाँ पर करेक्ट आंसर है, यानी कि नजमा हेपतुल्ला जो है वो संविधान सभा की महिला सदस्य नहीं थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर, वर्तमान में सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के अलावा कितने न्यायाधीश हैं? तो सर्वोच्च न्यायालय में एक होता है मुख्य न्यायाधीश और इसके अलावा कितने न्यायाधीश होते हैं? मतलब कि सर्वोच्च न्यायालय में कुल न्यायाधीशों की संख्या कितनी होती है? इकतीस होती है। तो उनमें से एक एक तो मुख्य होता है, तो बाकी के कितने न्यायाधीश होते हैं?
बिल्कुल ऑप्शन नंबर बी जो है हमारे यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा, यानी कि तीस। तीस जो है वो अन्य न्यायाधीश होंगे और एक मुख्य है। और यदि ये पूछा जाए सीधा ही कि वर्तमान में सर्वोच्च न्यायालय के जो है न्यायाधीशों की संख्या कितनी है, तो हम इकतीस बताएँगे, क्योंकि एक मुख्य न्यायाधीश और बाकी के अन्य तीस न्यायाधीश, और मुख्य न्यायाधीश के अलावा तो वो है तीस न्यायाधीश। याद रखेंगे आप सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, राजस्थान में विश्वविद्यालयों के उपकुलपतियों की नियुक्ति कौन करता है? राजस्थान में विश्वविद्यालयों के उपकुलपतियों की नियुक्ति की जाती है। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा हमारा? इनमें से कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा? विश्वविद्यालयों के उपकुलपतियों की नियुक्ति कौन करता है? बिल्कुल ऑप्शन नंबर ए जो है करेक्ट आंसर है हमारा, यानी कि राज्यपाल। करेक्ट आंसर हो जाएगा राज्यपाल। राजस्थान में विश्वविद्यालयों के उपकुलपतियों की नियुक्ति जो है वो राज्यपाल करता है। नेक्स्ट है हमारा, 1946 में बनी अंतरिम सरकार में निम्न में से सद, कौन सदस्य नहीं था? तो अच्छा क्वेश्चन है ये। यहाँ पर पूछ रहे हैं कि जो 1946 में अंतरिम सरकार बनी थी तो उसके अंदर कौन सदस्य नहीं था इनमें से? तो बलदेव सिंह थे, सी राजगोपालचारी भी थे, गजनफर अली खान भी थे। तो ऑप्शन नंबर ए जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारे यहाँ पर, यानी कि मोहम्मद अली जिन्ना जो है वो 1946 में जो अंतरिम सरकार थी उसके सदस्य नहीं थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, ब्रिटिश शासनकाल में राष्ट्रीय राजधानी कलकत्ता को दिल्ली कब हस्तांतरित किया गया? तो पहले जो है राष्ट्रीय राजधानी कलकत्ता, अच्छा राष्ट्रीय राजधानी को कलकत्ता से दिल्ली कब हस्तांतरित की गई? तो यहाँ पर डेट बतानी है आपको। ब्रिटिश शासनकाल में राष्ट्रीय राजधानी कलकत्ता से दिल्ली कब हस्तांतरित की गई? तो यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा हमारा? ऑप्शन नंबर कौन सा करेक्ट हो जाएगा? बिल्कुल ऑप्शन नंबर सी जो है हमारे यहाँ पर करेक्ट आंसर, यानी कि 12 दिसंबर 1911 को जो है ब्रिटिश शासनकाल में राष्ट्रीय राजधानी कलकत्ता से दिल्ली हस्तांतरित की गई। याद रखेंगे आप सभी, 12 दिसंबर 1911। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान में स्वतंत्रता के अधिकार का उल्लेख कुल कितने अनुच्छेदों में है? तो यहाँ पर पूछ रहे हैं संविधान के, संविधान में जो है स्वतंत्रता का अधिकार जो है उसका उल्लेख कितने अनुच्छेदों में है? तीन, चार, पाँच या दो? ऑप्शंस आपके सामने हैं तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा इसका? सभी कमेंट करके बताइए। जिसने भी वीडियो को लाइक नहीं किया है, लाइक कर दीजिए। क्लास को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी किया करें ताकि आपके और भी फ्रेंड्स को इसका फ़ायदा मिले। तो यहाँ पर क्वेश्चन है हमारा, संविधान में स्वतंत्रता के अधिकार का उल्लेख कुल कितने अनुच्छेदों में है? तो कितने अनुच्छेदों में है? बिल्कुल ऑप्शन नंबर बी जो है हमारा यहाँ पर करेक्ट आंसर है, यानी कि चार। संविधान सभा में स्वतंत्रता के अधिकार का उल्लेख कुल चार उल, चार अनुच्छेदों में है, याद रख लेंगे आप सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, अंतर्राष्ट्रीय शांति को बढ़ावा देने वाले निदेशक सिद्धांत का उल्लेख संविधान के कौन से अनुच्छेद में वर्णित है? अंतर्राष्ट्रीय शांति को बढ़ावा देने वाले निदेशक सिद्धांत का उल्लेख जो है वो संविधान के कौन से अनुच्छेद में वर्णित है? तो यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा हमारा? बिल्कुल ऑप्शन नंबर डी जो है करेक्ट आंसर हमारा, यानी कि अनुच्छेद इक्यावन। याद रखेंगे आप सभी। अंतर्राष्ट्रीय शांति को बढ़ावा देने वाले निदेशक सिद्धांत का उल्लेख जो है वो संविधान के अनुच्छेद इक्यावन में वर्णित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, राज्य सरकार की कार्यविधि संविधान के किस अनुच्छेद के प्रावधान के अनुसार होती है? राज्य सरकार की कार्यविधि जो है वो संविधान के किस अनुच्छेद के प्रावधान के अनुसार होती है? तो ऑप्शन आपके सामने है, सभी इसका आंसर बताइए, क्वेश्चन पढ़ लीजिए। बिल्कुल ऑप्शन नंबर सी जो है हमारा यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा, यानी कि अनुच्छेद एक सौ छियासठ। राज्य सरकार की कार्यविधि जो है वो संविधान के अनुच्छेद एक सौ छियासठ के प्रावधान के अनुसार होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, कौन से संवैधानिक संशोधन के आधार पर मताधिकार के लिए न्यूनतम आवश्यक आयु 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष कर दी गई है? तो बिल्कुल लड्डू सा सवाल है। यहाँ पर पूछा गया है कि जो न्यूनतम आयु थी ये मताधिकार करने के लिए, वोट देने के लिए पहले 21 वर्ष थी, तो वर्तमान में 18 वर्ष है, तो कौन से संवैधानिक संशोधन से जो है उसको 21 से घटाकर 18 वर्ष कर दिया गया था? तो सभी को पता होना चाहिए। बिल्कुल ऑप्शन नंबर सी जो है हमारे यहाँ पर करेक्ट आंसर, यानी कि इकसठवें संविधान संशोधन द्वारा। याद रख लेंगे आप सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, संविधान के कौन कौन से अनुच्छेदों के तहत राज्यसभा को दो विशेष अधिकार प्राप्त है? तो बिल्कुल इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। क्या पूछा है? संविधान के कौन से दो अनुच्छेद के तहत राज्यसभा को दो विशेष विशेष अधिकार प्राप्त है? तो बिल्कुल ऑप्शन नंबर सी है हमारा यहाँ पर करेक्ट आंसर, यानी कि अनुच्छेद 249 और 312, यानी कि अनुच्छेद दो सौ उनपचास और 312, याद रखेंगे आप सभी। तो ये दो अनुच्छेद हैं जिनके तहत राज्यसभा को दो विशेष अधिकार प्राप्त है, अनुच्छेद दो सौ उनपचास और 312, याद रख लेंगे आप सभी। संविधान का उद्देश्य प्रस्ताव किसने प्रस्तुत किया? तो ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है संविधान से जुड़ा हुआ, कि संविधान का उद्देश्य प्रस्ताव जो है वो किसने प्रस्तुत किया? तो उद्देश्य प्रस्ताव किसने प्रस्तुत किया? बिल्कुल ऑप्शन नंबर सी जो है करेक्ट आंसर, यानी कि पंडित जवाहरलाल नेहरू ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, प्रधानमंत्री के रूप में सबसे लंबा कार्यकाल रहा। तो बिल्कुल इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री के रूप में सबसे लंबा कार्यकाल किसका रहा था? तो यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा हमारा? बिल्कुल ऑप्शन नंबर ए जो है करेक्ट आंसर, यानी कि पंडित जवाहरलाल नेहरू जी का जो कार्यकाल है सबसे लंबा रहा प्रधानमंत्री के रूप में, जो कि भारत के पहले प्रधानमंत्री थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रधानमंत्री के भारतीय संविधान के अनुच्छेदों में नियंत्रण एवं महालेखा परीक्षक की नियुक्ति योग्यताओं तथा कर्तव्य आदि के उल्लेख हैं, तो किसमें है? क्वेश्चन देख लेते हैं ध्यान से। पूछा गया है कि भारतीय संविधान के अनुच्छेदों में जो नियंत्रक और महालेखा परीक्षक की नियुक्ति है, किसकी? नियंत्रक और महालेखा परीक्षक की नियुक्ति, तो इनकी नियुक्ति योग्यताओं तथा कर्तव्यों आदि के उल्लेख कौन से अनुच्छेद में है?
तो बिल्कुल ऑप्शन नंबर बी जो है हमारे यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा, यानी कि अनुच्छेद 148 से इक्यावन तक। याद रख लेंगे आप सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, निम्न में से किन राज्य समूह का एक ही उच्च न्यायालय है? तो बिल्कुल लड्डू सा सवाल है, यहाँ पर किस जो राज्य समूह, कौन से राज्य समूह है जिनका एक ही उच्च न्यायालय है? तो राजस्थान और उत्तर प्रदेश का तो है नहीं, ना मध्य प्रदेश और राजस्थान का है, ना ही मध्य प्रदेश और गुजरात का है। तो बिल्कुल ऑप्शन नंबर ए जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारे यहाँ पर, यानी कि पंजाब और हरियाणा का जो है एक उच्च न्यायालय है। याद रख लेंगे आप सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान सभा के विचार का प्रतिपादन किसने किया? तो बिल्कुल इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, संविधान सभा का प्रतिपादन किसने किया? तो बिल्कुल ऑप्शन नंबर सी जो है करेक्ट आंसर है हमारा, एम एन रॉय ने। याद रखेंगे आप सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाँ जी, नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्रिटिश कालीन भारत में संघीय सरकार की अवधारणा का सूत्रपात किस अधिनियम द्वारा किया गया? क्वेश्चन क्या पूछा है, ब्रिटिश कालीन भारत में संघीय सरकार की अवधारणा का सूत्रपात जो है वो किस अधिनियम द्वारा किया गया? तो आपको वो अधिनियम बताना है। तो बिल्कुल ऑप्शन नंबर डी जो है करेक्ट आंसर है हमारा, यानी कि भारत सरकार अधिनियम 1935। तो फ्रेंड्स ये थे हमारे आज के टॉप 25 क्वेश्चंस जो कवर हो चुके हैं। वीडियो अगर पसंद आया तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल पर अगर कोई नया है जिसने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, यहाँ पर रोजाना क्लास होती है। तो फ्रेंड्स सभी एक बार अपना स्कोर भी बताइए कि किसके कितने सही हुए और इससे आपको भी पता चले कि आपकी कितनी तैयारी है। तो फ्रेंड्स आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए नमस्कार।